मैं आज आपको कुछ सुझाओं पर कार करने का आगर करना चाहता हूँ वैसे भारतिय जनता पार्टी ने हमारे राष्टिय अध्यक जी नद्राजी ने हमारी राष्टिय टीम ने जो एक खाका तयार किया है मैं उसी को सिर्फ से दोहरा रहा हूँ लेकिन मैं अपने तरीके से अपने शब्दों में दोहरा रहा हूँ यह हम सब कार करता के नाते मेरे लिए भी बंधन करता है और हम सब कार करताओं ने पार्टी के इस आगर को जरूर पालन करना है इन सुजावों में अन्तियोदय की भावना भी है और सेवा का अटल संकल्प भी है मैं आज इस विशेश परिस्तिती में इन मैंसे कुछ कारियों पर थोड़ा अधीक बल लेने के लिए आपसे आगर करूंगा साथियों मैं आपसे प्रार्थना करूंगा इसे एक तरह से आप मेरे पांच आगर मान सकते हैं पंच आगर इसमें पहला आगर है गरीबों को राशन के लिए अवीरत सेवा अभियान ऐसाने कुछ दिन करेंगे अभिरत सेवा अभियान जब से ये संकट सुरूआ है तब से भाजपा के लाखों कायर करता हैं दिन राद गरीबों की मदद करने उन्हें राशन पहुँचाने के कारे में चुटे हैं आने वाले दिनों में आप सभी को इसे एक बड़े अभियान में बदलना है अपने खेत्रे में और भी जो छोटे मुटे सामाजिक संगठन काम करते हैं उनको भी एक धागे में पिरो करके सबको जरूरत मन को पहुँचे जरूरत मन को रहना जाए ये हमें सुनिश्चित करना है एक एक भाजब कारकरता ये पक्का कर लें कि हमारे आजपास एक भी गरीब भूका न रहे उसके पास परियाप्त भोजन हो साथियों आपको एक और बात ध्यान रखनी है कि किसी की मदद के लिए जाते समये फेश कवर जरूर पहने और मैं ये भी बताता हूँ कि ये कोई जरूरी नहीं है कि जो डॉक्टरनों के लिए निर्धारित हैं जो नर्सिस के लिए निर्धारित हैं जो परामेलितर स्टाप के लिए आवशक है वैसे मार्क्स पहनना ही जरूरी है ऐसा नहीं है हर घर में किसी भी साधरन कपड़े से हम तयार करें और फेस कवर रख सकते हैं और मैं तो मानता हूँ यह लगबग हमें आदत बनाने ही पड़ेगी इससे बचने के लिए हमारा फेस कवर हो तौलिया हो कुछ भी हो लेकि लगातार हो मेरा दूसरा आगर है कि अपने साथ ही आप पांच सान अन्य लोगों के लिए अपने घर में फेस कवर बना करके उनको गिप्ट दे सकते हैं उनका वित्रण कर सकते हैं साथ्यों इस मुश्किल समय में समाज को सेमाय दे रहें सभी लोगों का आभार करना उनके प्रती धन्यवाद व्यक्त करना उनको मनोबल बढ़ाना ये सिर्फ हमारा हिदाई तो हैसा नहीं है समाज को भी इस काम के लिए मोबिलाइज करना शाहिए मेरा तीसरा आगरह है उसी संदर में के धन्यवाद अभियान चलाने के लिए पार्टी की तरफ से हमें एक मोटा मोटा खाका दिया गया है कि पांच अलग अलग वर्ग है और हर घर से इन पांच अलोगों के लिए अलग अलग धन्यवाद पत्रा लेना चाहिए और ये धन्यवाद पत्रा ले करके हमें सामुई कुरुप से उनके सामने देना चाहिए और वो भी पोलिंग बुथ में करना चीए पहला वर्ग है आपके इलाके में जो भी नर्सस और डॉक्टर हो दूसरा सफाई कर्मचारी तीसरा पुलिस कर्मी चोथा बैंक और पोस्ट अफिस में काम कर रहे लोग पांचवा आवशक का सेवाओं में जुटे हुए सभी सरकार मुलाजीम हमें सभी का आभार व्यक्त करना है इसके लिए आप अपने अपने बूथ में और जब पार्टी के 40 वास्था अपना दिन है तो इसको याद रखते हुए हर बूथ में 40 गर इन पांच अलग-अलग प्रस्तावों पर सिगनेचर करें पांच अलग-अलग सेट मे धन्यवाद पत्र तयार हो और वो सारे धन्यवाद पत्र उसी पुलिंग मुथ में जो जो समन्दित हो उन तक रूबरू जाकर के दिया जाए साथियों कोरोना के खिलाब लड़ाई में मदद करने के लिए एक और काम में आपसे आगरे पुरवग करना चाहूँगा यह लंबी लड़ाई के लिए बहुत अनिवाद है हम जितना सफलता पुरवग इस काम को करेंगे हम आने वाले दिनों में संक्रमन की स्थिती में काबू पाप आएंगे और वो है भारत सरकार ने एक आरोग्य सेतु एप विक्सित किया गया है हमने इस आरोग्य सेतु एप को डाउनलोड करने के लिए मेरा चौता आगरह है कि जादा से जादा लोगों को जानकारी दें और कम से कम 40 लोगों के मोबाइल में ये एप आप इंस्टॉल करवाए ही और उसके अंदर उनकी जो जानकारी है वो डाल दी जाए तो आटोमेटिकली वैप से उनको बताए जाएगा कर अब आपको किस बिमारी की क्या स्थित्य है आपको आगे की क्या सेवाउं की जरूत है आपको किस की मदर लेनी चाहिए आपको किन-किन लोगों से बचके रहना चाहिए उनको पता चलेगा कि आपके पास ये सोज्जन कल आके गए थे वो संक्ट वाले हैं अगर उसके पास ये एब होगा तो उसके पता चलेगा और इसलिए शंक्ट के इस्थिती में हमें ये आरोग्य सेतु एब हरेक यहां इंस्टाल भी करवाना है और उनसे भरवाना भी है एक और काम है इतनी बड़ी लड़ाई है आर्थी के सेवा बहुत महत्वपुन होती है हमने देखा है कि जब देश युद्ध के मोर्चे पर होता है तो हमारी मांता है बैने गहने देते ते सोना दे देती है गरिब भी गरिब अपना पाच पैसा दस पैसा बचाया हो तो देने के लिए भार आ जाता है यह हमने हर युद्ध के समय देखा है ये एक युद्ध मानवता के खिलाब है ये युद्ध से जरा भी कम नहीं है युद्ध के समय देश के लिए देश के नागरीकों के लिए जिस प्रकार से हम दान के एक बहुत बड़ी परंपरा खड़ी कर देते हैं इस समय भी लाखों लोग पीम कैर्स फंड में दान कर रहे हैं लेकिन वो और बढ़ना चाहिए हैं और इसलिए मेरा पांचवा आगर है कि प्रतेग भाजबा कायरकरता को खुद भी खुद भी सहयोग करना है और बीजेपी के 40 सान निमित और 40 लोगों से भी पीम कैर में फंड सहयोग करने करें प्रेरित करना है